हाँ तो चलिए आज हमारी दूसरी क्लास है कॉलिटी की पर उससे पहले हम एक बात पीछे मुड़के देख लेते हैं कल क्या पड़े आ लौट चलें पीछे की ओर ठीक है नहीं पूछे नहीं मुझे कल पता चला कि कल की वीडियो में हमाज नहीं तिसलिए आज हमने सोचे ब्रिकॉर्डिंग करकर-कर करकर डालें और कल मैंने भी सुना तो अब आज नहीं थी काफी काफी आवार्माज कट रही थी ठीक है तो श पॉलिटी मतलब राजबरास्ता और राजबरास्ता किससे डिसाइड है आपके संभीधान से तो मैंने सबसे पहले कल यही कोश्चन पूछा था कि यह आइडिया किसका था कि संभीधान होना चाहिए कल सभी लोगों ने बताया था MNROI और सही भी है और यह कब उनके दिमाग सबसे पहले किन्होंने बोला MNROI ने उसके बाद है अब लोग भी कहां पहुंच गये इसके बाद मैंने क्या बताया था स्वाराज पाटी ने मैंने बताया था कि इनी के साथ यह जो MNROI ने के साथ पिर इनका भी इसाय था उन्होंने कि स्वाराज पाटी के लोगों ने भी कहां संभीधान होना चाहिए और फिर उसके बाद इंडियन नेशनल कॉंग्रेस ने ओफिशली एक नोटिफिकेशन न सिकालते हैं कि हाँ समीधान होना चाहिए और जब कॉंग्रेस आपको पता उस साहीं पर बहुत साहीं नेता थे तो उसकी डिमांड तो पूरी करनी पर तो कब किया कब उन्होंने डिमांड रखी ते अपनी समीधान को निर्मित करने की कि किस आउग 1935 में समीधान निर्मांड कि उन्होंने मांग की थी पर 1938 में पंडी जवाहलाल नहरू ने इंडियान नैशनल कॉंगरेस की तरफ से वह जो उन्हों मैंने क्या बता है 1935 में उन्होंने अपने बैठक में बोला कि हां कॉंग्रेस समीधान होना चाहिए पर 1938 में पंडी जवाहलाल नहरूंने क्या किया अंग्रेजों से मांग की कॉंग्रेस की तरफ से ठीक है और फिर इससे स्विकार कप किया गया 1940 में अगस्त प्रस्ताव जिसे हम कहते हैं ठीक है ठीक है हां तो बोल दिया करो ऐसे में लगता है कि बस अभी हवा उसे उपर जा रहा है तो बोल दिया करो ठीक है 1940 में उन्होंने अगस्ट प्रस्ताव के रूप में से एक्सेप्ट किया फिर उन्होंने एक मिशन भेजा था अरी अभी आप 6 साल आंगे कहां पहुंचे पहले थोड़ा पीछे दुख जाईए में क्रिप्स मिशन भेजा उन्होंने पर यह असफल हुआ उसका रीजन मैंने कल बताया था कि मुस्लिम लीग ने दो स्वायत राज्यों की मांगी थे भारत और पाकिस्तान और यह थोड़ा उनके उपर से चला गया था तो इसलिए वापिस चले गए और फिर उसके बाद उन्हें एक और मिशन भेजा था कैबिनेट मिशन उसके अध्यक्स कौन थे हरे वही सेम थे वह उसे भी क्लेर करते जाएं अगर जल्द बाज में आप लोगों ना लिख पाए हो तो कौन-कौन थे सदर से स्टेफोर्ट क्रिप्स से कल को स्टीफन क्रिप्स बोल रहा था कौन बोल रहा था स्टेफोर्ट क्रिप्स पैथिक लॉर्स और एवी ऐलेक्जेंडर लिखने की जरुत नहीं है ना कल मैंने लिखा भी था बोल पर यह कहां तक हम पहुंचे 1946 तक क्रैबिनेट विशन तक उसके बाद क्या हुआ नवंबर 1946 में संभीदान सभा का गठन हो चुका था पर पहली बैठक कब हुई कल मैंने पढ़ा दिया फिभी सभी लोग अलग अलग बोल रहे हैं कब हुई है नौ दिसंबर 1946 को संभीदान सभा की पहली बैठक हुई सुनाई दे रहा है समझ में आ रहा है ओल नोट में सही लिखे हो ठीक है फिर नौ दिसंबर के बाद अगली भी एक बैठक कुई ती ज सचिनानन सिनहां चुने गए थे फिर अगले फिर दो दिन बार 11 दिसंबर 11 दिसंबर 1946 को क्या हुआ इस थाई अद्यक्स और उपाध्यक्स कौन थे और उपाध्यक्स अब 11 तारीक हो चुकी है अब जैसे कि दो तारीक कर्वीनों ने वह चला दिया परंपरासी तो दो दि तो डिसांबर 2046 को य neighborhood उसमें क्या हुआ उसमें उद्देश प्रस्तावण पंडवाह लाल नहरू लेकिया है जो प्रस्तावना से काफी मिलता हूं मिलता जूलता है और आपको पता भारत्र में प्रस्तावना किस्सें लिए प्रस्तावना का आईडिया और श्डीक्स अमे पर उसकी जो भाषा है वो ओसटेलियों जँभान सउम tweakाच में का तक हम पहुचें एह सब्सक्राइब कहां तक हम पुचें तेरा Deutschामभ उनीसींस्तोय US qy процव जो क्या हुआ उद्देश प्रस्ता लाया गया और यह सेखसे कप किया कंग्रेस ने मतलब जो आ तो क्या बोल नहीं है क्या हुआ जो उन्होंने उद्देश प्रस्ताव लाया था उन्होंने उसे एक्सेप्ट कर लिया बाइस जन्वर मांट बेटन योजना आ गई है जून को आई है जुलाई हो गया अगस्त हो गया अगस्त में क्या हुए पंद्रह अगस्त 1927 को भारत आजाद हुआ हुआ हो गया अब आजाद की बाद कोई घटना बताएंगे कुछ हुआ यह मतलब यह जून जुलाई को क्या हुआ बाइस जुलाई 1947 को राश्त्री दोज अडॉप्ट किया गया और उसके उसे किस ने डेजाइन किया था पिंगाली बेंकरिया ने आरा समझ में कोई डाउट जून भी होगे जुलाई भी होगे अगस्त में हम आजाद हो गया 1927 को क्या हुआ प्रारूप सम्टी का गठन किया गया था कितने सदस्ट थे शाथ सदस्ट थे भी नाम यह सब को याद हो गये थे नहीं हुए थे याद मैंने ट्रिक बताई थी उससे कर लीजिए आसानी रही क्योंकि जब कोई पूछता है कि कौन थे सदस्ट है तो हम पहले ऐसे से नाम लेते हैं माधा तो ऐसे गोपाल स्वामी आएंगा ऐसे सोचते ऐसे करते हैं तो ट्रिक से आपको ऐसे मैंने बताया है आयंगर और एयर मुशी के पास माधा और कृष्णा के लिए दूद लेने गए दूद से याद रखी गां सेयन मुहम्मद सादुल्ला ठीक है 29 अगस 1947 को क्या हो गया प्रारूप समिती बन गई और इसी दिन मैंने कुछ और भी सायद आपको सुछ बताया था हां इसके बाद क्या हुआ मैंने एक चीज कुछ बताया था कि अरे यार कॉपी खोल के रखे हो मुझे लगा सब को याद हो गया है हां ठीक है जिन लोगों ने कल अच्छे से नहीं लिखा वो लोग खोल के रखें बाकी तो ना करें ठीक है तो मैंने फिसके बाद बताया था कि भारत आजाद हुआ उसके बाद एक डोमेनियन बिधान मंडल संभीधान सभा की बैठा कोई मतलब आजादी के बाद हम स्वतंतर रूप से हमाई संभीधान सभा की पहली बैठा क्या सकते है आजादी के बाद और साथी साथ हमाई बिधान मंडल की पहली निकले आजादी के बाद की गई पहली बैठा कब बताई थी मैंने 17 नॉम्ब 1916 लिखा है मैं आपने बहुत बढ़िया लिखा है नेहा और रंगीता लिखा आप लोगों ने यह लिखा आप लोगों ने चलिए ठीक है उसके बाद क्या हुआ था मैंने फिर संभीदान सभाग के वाचन बताए थे वाचन मतलम मैं निकल क्या बताया था एक में अब सब्सक्राइब कि उसकी चर्चा ठीक है वाचन कितने हुए थे तीन हुए थे तीनों की देट याद है इस सब लोग अलाग अलाग मत बोलियेगा पहप्रत्रम वाचन कभ भुआ था चार से चार से नौ नॉमबर उनीच सो और टालिश तक सही बोल रहे हैं दूसरा वाचन कभ भुआ था 15 नॉमबर से 15 नॉमबर से कर दो कि फंद्रा नॉबर से सत्तर अक्तूबर नीस तो नन्चास और तृती वाचन कब उखाएं अक्तूबर के बाद कौन समय ना आता है कि नॉबर तो तृती वाचन कब उखाएं चाहुदा नॉबर से चबीस नॉबर नॉबर नॉप्शन चाहँ लिखा कि आप नोनोंने समय दिमें आपने वाचन लिखा आप वो ने कुछ भी नहीं लिखा वह जितना वोन सब तो लिखा अपने है तिक है उसके बाद क्या हुआ कहां तक हम पोचे या वाचन तक हम प्रशाज तक क्यों चला था यह कि उसी दिन संविधान सबाग की मतलब संविधान बन चुका था तो यह आखरी वाचन हो गया 26 जबिस नॉबर निश्मनवान चास को समीधान बन चुका था इसे लागू कप किया गया जबीज जनवरी 1950 को कल मैंने रीजन भी दिया था क्यों किया गया था क्यों किया गया था उनीश सो नतीस में लाहोर अधिवेशन हुआ था वहां पर जाभी नदी जानते हैं का है रावी नदी के टटपर पंडी जवाहलाल नहिरू ने जंडा फैदा आया था उन्होंने कहा था कि 26 जनवरी 1930 को हम अपना प्रथम तो इसी की प्रेणना लेकर क्या किया गया 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया क्या भारतिय संभीधान इसके बाद मैंने कुछ और बताया कि इसके बाद मैंने यह भी बताया था कि संभीधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी काई संभीधान लागू होने से दो दिन पहले एक बैठा कुई थी जिसमें तीन चीजें हुई थी क्या क्या हुआ था भारत के प्रथम राश्पति चुने गए कौन राजेंद्र पसाथ राष्ट्रिगीत राष्ट्रगान को अड़ॉप्ट किया गया था और यह बताई मुझे इसे संबंदित कोई सवाल है क्या अब लोग पता स्वादेश्टी अंडोलन के टाइम पर एक रभी ना टेगों ने अब लिखाता है अमर्सोरणार बांगला आप जानते हैं यह फिर क्या हुआ उनीसी कट्र में बांगला देश का क्या बना और यह याद रहिएगा यह इन्होंने कब लिखाता स्वादेश्टी आंडोलन के टाइम पर ठीक है चलिए आंगे लिखें आंगे मतलब अभी और भी रह रहा है फिर मैंने एक चीज़ बताई थी संभीधान दिवास की सुरुआत कभी थी कुछ लोग ने बताया था कि जब लाग हुआ था तब इस सुरू हो गया था दोजब 15 से सुरूआ था कब देट क्या थी 26 1949 क्या करें निशा तुमसे उम्मीद नहीं है फिर मैंने बताया था कि जो आजाती के बाद चुनाओ तो हुए नहीं थे और जो समीदान सभा के लोग चुने भी गए थे वो भी अपर टेक्सी रूप से चुने गए थे कोई भी उसमें वैस मतादिकार था नहीं फिर चुना हो कब हुए हां उनीश इंक्यामन बामने चुना हुए और फिर उससे पहले एक अंत्रीम गौर्मेंट बनी थी उसका अस्तित कब समाप्त हो गया 17 अपरेल 1902 को खतम हो गया उसका अस्तित क्यों क्योंकि एक नया एक चुनाओ हो चुके थे और एक नई सरकार आ चुकी थी है फिर मैंने कुछ बताया था कि समीदान सभा के सचीव कौन थे है एच वी यार वो पीछे वाले अयंगा से कंफ्यूज मत होईएगा फिर मैंने एक चीज़ और बतायती चीफ ड्राफ्ट मैं मतलब मुख्य प्रादूपार कौन थे हैं एनन क्या एल एन मुखर जी और समी सब लोग आधा आधा नाम बोलें सब तिवारी जी कौन थे संभीधान सभा संभीधान की सुलेखाक जिन्हों ने लिखा था हसलिखित था ना हो संभीधान तो लिखा किसने था जो बसंत कृष्णबैद थ Divine लिखा था पर अगलाप जो मूल समीधान जो लिखा गया था वो लिखा गया था इंग्लिश में उसे किसे लिखा था प्रें विहारी ना या लायजादा कि शैली में लिखा था इटालिक शैली इसे हिंदी में कहते हैं अगर हिंदी में आए कि शैल में इखा तो लिख लिख लिए अगर ऑप्षिन प्रवाह मैं और सजावत तो आप लोग पता किसने की थी ननला ब्लबोस और एक ब्यूहर राम मनुहर बोस्त है ठीक है और यह तो मैंने बता दिया हिंदी संस्क्राइब किसने लिका था बसंत्रक्रश्ण व्याद्धने अब कर कुछ चीजे रह गई थी पहली चीज रह गई थी क्या कल ज फिर भी मैं कूछताओ कुछ पूछाहं हूं है कि पहले समीचिया accept varyयaire समरीद्धिं में आपने समीचिंद्द कल कुछ जलवाजीम बहले तो कुछ लिकतीक उस नहीं लीकितक लोगत कुछ इंपोर्टेंट समितिया लिख लिए संग सक्ती समितिय कौन ते सब्सक्राणि प्रारूप समिति यह दो कोई ने इस बता देगा उससे पूछलो ठीक एक मूल अधिकारों एबम अलप संखेकों संबंदित परामर्शमिती थी बल्ला भाई पटल अगर इन सब को काट जिया रहा है मतलब जैसे कि अब संखेकों की उपसमिती और मूल अधिकारों की उपसमिती ऐसा हो जाए तो फिर अलग हो जाएंगे ठीक है कौन-कौन थे मूल एक प्रक्रिया नियम समिती थी प्रक्रिया नियम समिती सिंपल भी बात है समगीदान सब कि क्या प्रक्रिया होगी उसका अध्यक्सी रिसाइट करेगा अभी भी अध्यक्सी रिसाइट करते हैं चाहलोग सभा के राज सभा के हो ठीक है और एक मैंने बता है राज्यों के ल उन्हें वह संभीधान सभा के कारओं ऺए तो सोचिए कौन थे अध्याक्ष इस ताइं पर जीवी मानौकर त्रे की नहीं थे थे एक लेड़की ने कॉंफिडेंस से बोला वाके सब्सक्राइब मूह नीचे करके रहे हैं ठीक है और सदन समीटी गए सदन समीटी मुझे लगा आप लोग समीटी तो पुछ रेटली होगी से पट्टाभी सीता रमय्या और राष्ट्र धोज संबंदी तदर समीटी गए गलाद राजेंदर परसाद अच्छा आप लोग इसारी समीटी याद हैं समीटी याद हैं तो यह जित्ती लिखवाई उत् राज्यों के लिए समीटी जवाहलाल नहरू यापी बड़ी भूख लक्षमी कांथ खोली जाए उससे सारे समीटी लिखवाँ हैं पताई अब आपने इतना वोल दिया काफी है और मैंने कल कुछ एक चीज़ बताई थी एक इंग्लिश में मैंने वाइड बोला था यह संभीदान बन चुका था संभीदान अब हमें लग गया था कि हमाने समीटी निर्मित हुआ था ठीक है अब हम समीधान के स्रोथ देखेंगे स्रोथ में एक तरह से हम एक ब्रिटेन होता है ब्रिटेन है दूसरा कौन है अमेरिका तीसरा कैनडा नहीं नहीं वह उन लोग का तो इत्ता ज़्यादा मात हो नहीं क्योंकि उनके तो पीएसपी जिसका समीधान में एक तरह से नाम मात के लिए रख गया है इस राज्यों के लिए एक क्या है निर्देश है अच्छे इन टीनों में कुछ रटने की कोशिस मत करिएगा ब्रिटेन में क्या है प्रमुख संसर्द अमेरिका में जो अगर ताकत में आप बोलेंगे प ब्रिटेन में कोई भी राज्य नहीं है एक बात यां रखीएगा ब्रिटेन में ऐसे जैसे की लोक सबादेश हमारे यहां पर सीरी चुन ली गई बस वहां पर कोई राज्यों का बिदान मेंडल नहीं होगा ठीक है समझ आज है कुछ अमेरिका में क्या एक फैडरेशन है मत संसदी वेवस्ता मैं अ मेर्का की संघी वेवस्ता पूरी तरह से नहीं गई क्योंकि आपको पता है कि 1861 लेकर 1865 टक अमेरिका में civil war चलाता civil war मतलब गरह युद्ध अमेरिका के जो दच्छनी प्रदेश थे वो अमेरिका से अलग होने पर उताद हो चुके थे यह अब हमें अलग होना क्योंकि संविधान ने कहा कि हर राज्य अमीरिका से अलग हो सकता है ठीक है कहा था तो उन्हों ने बोला कि हमें अलग होना है तो इसलिए 801 टक क्या चला था अमेरिका सिभी लग लिख सकते हैं अठाव सिभी वाज चलाता तो कि आपको पते कि हमारे अनुचेद एक में लिखाया कि भार्द राज्यों का एक संग है लिखाया न तो कोई बताएगे कहां से लिया गया है कि नहीं नहीं एक चीज़ लिख लीज़े ब्रिटिस नौर्थ अमेरिका अधनियां से लिया गया है प्रिटिस नौर्थ अमेरिका अधिनियम से लिया गया है राज्यों का संग कॉंसेप्ट अप लोग पता है अमेरिका भी ब्रिटेन का गुलाम था यह बात पता है तो मैंने क्या बता है कि इस ढटना हुई तो मुझे लगता है यही सोच कि उन्होंने अमेरिका और ब।ब्रेटेयम你看 hani संसदी व्व 충्क मंदल अमेरिका से लिए गया नैंनालर की पुनावी लोकल चम्ता और कैंनड़ास सहाथ के एलगे तो मतलब ओर सक्तियां भी सीबनेंटर हो गी किसमें केंदर में मतल्स से क्या क्या लिए लिए से उसक्त पुनाली और एकल नागरिक्ता और मंत्री मंदली प्रणाली यह मेरे रिखाल से बहुत ज्यादा इंपॉर्टन रही है तीन है बाकि तो और भी साही चीजे लिए जैसे संसदी विशेशारिकार और बिधी का शाशन संवेधानी ग्रूप से राश्रपती की इस्थती पर राश्रपती की इस्थती ली गई ना की राश्रपती का पूरा कॉंसेप्ट क्योंकि ब्रिटेन में राश्रपती निर्वाचित नहीं होता वो क्या कर चलता वह अंसगर और इंडिया में क्या चलता है राश्रपती निर् क्या है परमादिकार लेक मतब जानते हैं आप आप अचली कुछ ताइम पहले ब्रेटेंड में राजा हुआ करते आपको पता है तो राजाओं के पास विशेशा दिकार होते थे वो जो एक गैजट निकाल देते थे एक राजपत्र वो का वो स्टाशन होता था अब क्या होता इंपोर्टन द्धा और उपर राश्वपति का पद और साथि साथ नयाइक पुना लिबोकों नयाइक पुनावी लोकर मतलब जेशील रिव्यू कैनेडा से अभी मैंने क्या बता है एक ससक्द केंद्र होगा महां पर और ससक्द मतलब और सक्तियां उस्षी सक्तियां मतलब क्या होता है अगा आख अश्षिष सक्तियां और शीष शक्तियों कांसे लिए यह पता पदेश्षिष सक्तियां है क्या अरे तो है क्या जित्यश्षिष सब केंद में कोई सूचियां है इंडिया में तीन सूचियां हैं माल लीजिए कि कोई ऐसा नया चीज आ जा जो तीनों सूचियां में नहीं है तो क्या कहलाएगी और सिस्थ सकती है यह रटने की अथा छमता ठीक है लिखे एक पाल की निउकती है कहां से का सलिए रखांस हिएं लीजक द्र्मियां झाहिए दोफिए कानेडा से मताय और कि अफ्रीका नहीं है अध्रीका बताओ दच्छिन अफ्रीका किसे लिए गया अफ्रीका से लिए गया अफ्रीका में लगभग 40 30-40 देशों में सबसे लिए गया मतलब दच्छिन अफ्रीका से लिए गया ठीक है और फिर और ऑस्ट्रिया से क्या लिए गया है और क्या मैंने है और साथी साथ संवर्ति सूची सवांस से अब अभी जब प्रस्ताहणा पढ़ें तो प्रस्ताहणा में कोछजेंगे कि स्वतंतता समानता बद्धुत्यों का सिंदान है ना प्रस्तावना में और जापान से क्या लिया गया है अब यह जहां पर आपने बोल दिया पूटा पता चले गया क्या लिया गया है इस फिज भूर अ कि इस्थापीट प्रक्रिया लोगिसाइद संदो फर्तु योगी सद्धापीट प्रक्रिया क्या है मुझे लगता है आश्यार्व सर्व ने तीन चार बार बताया औồ मुझसे छे बार पूछ आ है क्लास में तो कोई बताएगा कि bd-radha इस्थापिट पिरकृया क्या है कि इस वीदी दौदा इस्थापिट प्रक्रिया नाम से इस पर स्च हो रहा है है तो दीर धीर मत बोलो तेज बिल्कुल यहां तक आप आड़े तो गलत हो गया तुम्हें सब लोग फॉलो करते हैं को इसके उपार अच्छा मुझे बताइए भारतीय संसाथ क्या हर कानून को बनाने के लिए संपरवू है क्यों नहीं है कि विधी कौन बनाता है संसर बनाती है और इस्थापिट प्रक्रिया मतलब संसर जो कानून बनाएगी उससे संबंदित है एक और सब्धाता विधी द्वारा नियत प्रक्रिया आप तो सभी लोग पता चल गया है कि मैं क्या कहना चाहता हूं अब आया समझें प्रक्रिया तो नियत प्रक्रिया क्या है और है कि पता यह कोशन में क्यों पूछा हूं कि मुझे लगता है कि छह साथ बार सब्सक्राइब पूछा है पॉलिटी में कि चाले प्रूप लेते हैं फूब अरे क्या बोल नहीं है प्रूफ कि बोलना नहीं आए पर समझ रही है न समर्दी में आपको बोलेंगी आपने बोलेंगी आपने हाथ कड़े कर दिये को राति सर्मा जी सर्मा जी किस से लिया गया किस से लिया गया प्रक्रिया यहां पर लिख लिजेगा बीडियो में रैटिंग समझ में नहीं आएगी और उद्देश बिधी दौरा स्थापिर प्रक्रिया मतलब क्या प्रक्रिया आप यहीं से मतलब कर लिजे कि प्रक्रिया मतलब सर्वोच चनेल है अगर बिधी दौरा स्थापिर प्रक्रिया किसी देश ने अपनाया है तो संसत केवल उसकी प्रक्रिया चेक करेगी पर अगर किसी ने नियत प्रक्रिया अपनाया है तो नियत मतलब उद्देश यह देखिए नियत मतलब उद्देश और प्रक्रिया मतलब यह तो है अगर किसी देश में नियत प्रक्रिया है तो उद्देश और नियत दोनों चेक करेगी मतलब उस कानून का उद्देश क्या है और साथी साथ उसकी प्रक्रिया क्या है भारत में अगर बीदी दोरा इस्थापिट प्रक्रिया बस होती है और है भी संसर्द मतलब सर्वोची नहीं प्रनावी लोकन कर लेता है पर आप लोग पता हो किसलिए करता है क्यों क्योंकि उसमें उद्देश किस चीज से चेक कर लेती है कि उसे मुझारों का संदक्षक बनाया गया तो इस कानून में मुझारों को कुछ वो तो नहीं हो रहा है हनन तो इस आधार पर चेक कर लेती है अगर मुझे तो लगता है कि नियापाल कर थोड़ी कमजोरी रहती है प्रस्तावना में सामाजिक आर्थिक और आदे श्कांस लिए गया है अमझे लग दाते हैं निदान के स्रोथ हर किसी को आधे कि अड़े शोभियत संग रूज साभियत संग रूज सोवियत संग और अब के रूश में क्या फर्क है उसका बिक्तन कब हुआ है नब इंग क्यान में हुआ है चलिए ठीक है क्या क्या हो गए आपका और दोनों संसर्च के संयुक्त बैठा गए उसका कॉंसेप्ट कहा से लिए गया है मतलब आप लोग को सुरूत बिल्कुल याद नहीं है जब कॉस्टन यहां से पूछे जाते हैं आप लोग ने बिटें अमेरिका और कैनेडा की तीन चीज़े याद करें बागी चीज़ें कौन याद करेगा संयुक्त बैठा कहा से लिए गया है लिख लीजे ऑस्ट्रेलिया से ऑस्ट्रेलिया अब यहीं बताइए कि संयुक्त जो भारत में दोनों सद्नों की संयुक्त बैठा को तिसके अध्यक्सिता कौन करता है ऑप्शन नहीं दूंगा अरो और कि अध्या अध्या कंट रुब एक वसिंग। अध्या अध्या मंश्च जयूंग के पूच्छ यह एक बताइए शेल अवाल्तिका अब जो बताएगा मैं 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 समझ जाओं कि उससे इंटेलिजेंट यहां पर कोई नहीं है यहां पर अगर मैं कहूं लोग सबा अध्यक्ष के बारे में मुझे बताईए वह निर्वाची थोता चैनी थोता मनों नहीं थोता है अपर निर्वाची आपने बोला और कोई नियुक थोता है और कोई अध्यक्ष किसे बोला आपने और कोई अनन्या नियुक्त होता है आप दोनों नियुक्त होता है निर्वाचीत किसके ने बोला आपने बताईए आपने क्यों बोला निर्वाचीत आप निर्वाचीत करते हैं लोग सभाग जब अध्यक्ष चुनाओ होता है तो आप बोल डालने जाती है गलत मनों नित किसने किसने बोला किसे नहीं बोला नियुक्त किसने बोला मुझे सुनाई दिया था क्या उसे राश्रपत्ति नियुक्त करता है या पर कोई ऐसा ब्य नियुक्त रहो वो चैनित होता है सदस्चियों द्वारा उसका चैन किया जाता है कि चारों वार्ट थे ना कंफीजिंग चारों एक ही जैसे लग रहे थे हो तो रहा है आखिर चलिए ठीक है आंगे लिखिए कि और कुछ आपको में प्रस्ताउना के बारे कुछ बताईए भारती प्रस्ताउना भारत की प्रवस्ताउना प्रवर्तनी है प्रवर्तनी नहीं मतलब समझें प्रवत्नी है नहीं है प्रस्तावना के बारे पूछाँ मैं प्रियंबल उद्देशिका प्रवत्नी है अदे तो प्रवत्नी है है प्रवत्नी नहीं है प्रवत्नी नहीं प्रवत्नी एक सव्ड़ और अन्फ्र उन इंफॉसिबल उसे लागो किया रहत लिए नहीं किया तो मैंने प्रवरतनी नहीं है यह कहां से लिए गया प्रस्तावना का कौंसेट अमेरिका से परणतुस की भास्रा और सेलियर के प्रस्तावना से मिलती है यह आप प्रवरतनी है इसे यह संसोरित हो सकती है क्योंकि समईदान का भाग है तो आप ने आलय में जाके है कि इसमें चीज़े लिखी हैं तो आप कर दो कि इसका मतलब यह होता है कि आप उसे लागू करवा सकते ने करवा सकते तो मेसे लागू आप नहीं करवा सकते हैं नहीं और इसे एक चीज़ लिख लिए केशरवा ना भात हो Vanderiaических संविधान का मान आ गया और इसमें संसोधन किया जा सकता परंतु मूल धांचे को हनन किये बगैर ठीक है उससे उसके इस च्रक्टर में बाना आई क्या है इसे आप लागो नहीं कर वा पाना यह क्या है मतलब प्रवरत नहीं है क्या है अब दूसरी चीज मैंने क्या बताई 1973 केश्वारन भारति वार्वार में से संविधान कांग माना गया है और इसमें शंसूदनी है परंतु मूल धाचेव को संसूदन किये बिना कि संसूदन किया सकता है तो कोई ग्जांपल की कब किया गया इसमें 72 ये 76 बतादीजे 42 में संविधान संसूदन में सब्सक्राइब करके क्या किया गया कि कौन कौन से त्रीन सब्सक्राइब जोड़े गए ते कौन कौन से समाजवादी पंथे पेक्षिता और अखंडता जोड़ा लिख लिए उनिस्तों चीज़ बैल समीराज संशोधन में और एक और एक किसी से संबंदित है मतलब 13 दिसंब उनिश्वाद 46 को जब उद्देश प्रस्ताव लाया गया था तो उसी से इसकी बासा मिलती जुलती है ठीक है चली मुझे एक बताईए किसी ने इसे संबिधान का परिचे पत्र कहा है किसने कहा है यह लिख लिजे इंपोर्टेंट है एन ए पालकी वाला ने प्रस्तावना को संबिधान का परिचे पत्र कहा है एन ए पालकी वाला दिख लिए आप लोगों ने हाँ यह प्रस्तावना को किसे प्रस्तावना मूल समिधान में थी समिधान में लिखी नहीं गई थी उसी के साथ थी बढ़ फिर सबाल आया कि जो प्रस्तावना है क्या उसमें परिवत्तन किया जा सकता है और क्या हुआ है संभीधान का भाग है की नहीं यह 1973 में केश्मान भारतिवाद हुआ उसमें सुप्रीम कोट ने कहा कि यह संभीधान का भाग है और इसमें संसोदन किया जा सकता है पर बगैर मूल धाचा को परिवत्तन किये भी ना समझ में आगाला लिख लिए चलिए उससे पहले हम लोग क्या देख लेते हैं अनुसूचिया सब को याद है है हां याद है आट भी संनुसूचि में क्या है कितनी भाषा है मूल संभीधान में कितनी भाषा आए थी 14 भाषा आए थी देखिए मुझे नहीं पता आप लोगों ने कैसे याद किया है कितने महिनों में रटा है कितनी बात प्रैक्टिस किये पर अगर अगर मैं इसे पढ़ा रहा हूं तो मेरा देख लिए ठीक है मेरे कुछ इंगलीश शब्द है अगर आप लोग इंगलीश भी अपने थोड़ा वो करना चाहते है तो भी सिद्ध कर लिए टियर्स ओफ ओल्ड पी एम यह शब्द है कुछ समझ में रहा है टियर्स ओफ च्छह साथ आठ नौ दरस ग्यादा बारा बारा सब्द हैं मतलब बारा अनुसूचिया है ग्यार्वी अनुसूचि में पी से क्या होगा पंचायत M से क्या होगा? Municipality Municipality मतलब क्या होता है? नगर पालिका यार वही होता है कभी इंग्लिश पी नहीं देखा? कि Municipal Corporation of, Bhopal, दिल्ली, उसका मतलब क्या होता है? नगर पालिका यहाँ पर T से मतलब क्या है? T से मतलब है यहाँ पर territory Territory को हिंदी में क्या बोलते हैं? मतलब एक राज्य छेत्र कोई छेत्र है अगर आप लोग को मतलब अभी अनुसूचियं रटनी ना हो इससे याद करना हो तो लिख लीजेगा ठीक है? तीसे मतलब territory territory मतलब कोई छेत्र तो पहली अनुसूचियं में क्या होगा? संग और उसका राज्य छेत्र इ का मतलब क्या होता है? Emoluments इससे आपका word power भी तेज होगी मतलब आपके सब्द भी तेज होगी कि इसका मतलब क्या होता है? Emoluments मतलब बेतन भत्ते एवं बिशेशादिकार Emoluments मतलब भत्ते में बिशेशादिकार होता है A से क्या हुआ? Affirmation Affirmation मतलब सपत होता है यह मैंने उन लोग को लिखवा था हूँ जो लोग ने अभी तक यार ना कियो इस पर जिनसे रटा नहीं जाता हो तो आप लोग बस यह सब्द रट लिजगा यह सब्द रटना ही पढ़ेंगे क्योंकि English तो रटना ही है English के सब्द तो आपको रटना ही पढ़ेंगे कि territory मतलब कर तो वैसे ही आप लोग वह English तो आती है जो अभी यहां पर सामने बैठे हूँ तो क्या है? T से territory, E से emoluments, A से affirmation मतलब सपत समयदी मैं दिख रहा है? समझ में आरी रेटिंग? R से क्या होगा? राज्य सबा राज्य सबा सीट एलोकेशन मतलब राज्य सबा की सीटों का आवंटन जिसे समझ भी ना रहा हो वो पूछ लेगा, ठीक है? कहां तक हो गया? R से हो गया अब बचा क्या? S S से क्या आता है? S C S T मतलब अनुसूचित जाती और जनजाती का छेत्र अनुसूचित और अनुसूचित जनजाती चेत्र ये लिखा देख लीजेगा लिखा ना? अनुसूचित और जनजाती चेत्र ऐसे लिखा ना? जो आपका ओ है ओ से क्या होगा है अधर ट्राइबल एरियास में कितने स्टेट्स हैं तो कितने हुए पांच क्यों बोल रहे हो पांच कैसे हुए चार गीन रहे हो और पांच बोल रहे हो देखी अधर ट्राइबल एरियास में चार इस्टेट्स को क्यों रखा गया है पहला असम रखा गया यहां पर एक चीज लिख लेजेगा एस में कि यह चार राज्यों को छोड़ कर आसम मिघाले मिजोरम और त्रिपुरा अगर आपको एक अलग से चीज जाननी है तो याद रखिएगा इन चार जगर पर जो ट्राइब्स हैं उन्हें एक विशेशा दिखार दिखार दिया गया मतलब आटोनॉमिस बॉडी मतलब सौयत संस्थाएं इन आसम में तीन हैं मिघाला में भी तीन है और मिजोरम में एक है आटोनॉमस काउंसल मतलब जानते हैं इसका मतलब यह होता है कि वह राज्य के अधिन नहीं है नहीं केंद्र के वह लोग अपना प्रशासन स्वैम चलाते हैं आप लोग अंशुची बार पढ़ चुके पर अब तक पता नहीं चला कि यह किसलिए दिलाया गया है जन जाती है तो आसम में कौन कौन है बोर्डो लेंड बोर्डो लेंड एक नया आटोनॉमस काउंसल बना उससे साथ साथ दीमा हसाओ कबरी यांगलांग तीन हो गए मिघाला में आप लोग जानते ह जानते ने यह तीन लोग की आटोनॉमस काउंसल बनाई गई वहाँ पर इन लोग का राज जो केंडर पर कंट्रोल नहीं यह लोग स्वायत संस्था आए हैं मिजोरम में अधे नहीं पता आपको मुझे पता है बताओ फिर पता है ना अधे मुझे भी तो याद नहीं आ रहा है यहाँ पर था चकमा मारा और ली हाँ चकमा और मारा और ली ऐसे कोई तीन अर्टोनॉमस काउंसल है चकमा हाँ चकमा मारा और ली लिखी है किमत मैं आपके अलग से करना वह दे रहां इंफ्रमेशन है ठीक है एक से क्या है एक मतलब साथ भी अनुसूची यहां इसका मतलब मारा लीजे फेडरल लिस्ट संवर्थी सूची तो माल लीजेस में कितनी सूची आऊंगी शची राजिस्ची समद्य से आरे रंगीता कोई दिक्कत नहीं नहीं बोलो बोलो मुझे पता तुम्हें समाज में नहीं आ रहा है तो एक बार वीडियो रिकॉर्ड रहें तो एक बार फिर से देख ले फैडरल लिस्त मतलब क्या होता नहीं था संगी सूची तो इसके साथ राज्य सूची भी और संवर्ती सूची भी है ठीक है यह मैं आगे पढ़ा हूं यह फिर सो गया बढ़ा दूं कहां तक हम लोग पहुंच गए फैडरल लिस्त तक कहुंच गए यह लिख लिए आप लोग आप ओफिशल लैंग्वेज थीक है ओफिशल लैंग्वेज मतलब भाषाए ल से लैंड रिफॉर्म है एक्शली यह भूमी सुधार से संबंदित या नुसूची थी मुझे बता है आप लोग को यह बहुत जल्दी तो याद नहीं होगा पर फिर भी एक है डिफिक्शन ल डिफिक्शन मतलब दल बदल बिरोधी कानून चलिए यह बैसे मैंने मुझे आप लोग के लिए लिए दिल्ली पुलिस के जो बच्चे उनके लिए क्योंकि वह लोग ज्यादा जल्दी याद कर लेंगे से मुझे उनसे उमीद है नहीं एक्शली दिल्ली पुलिस में उनका उसका वेटेश ज्यादा है जनल जनल नौलेज का और करेंट अफेस का तो लोग आपसे जनल लौज में काफी ज्यादा तेज होंगे और लोग की ज्यादा बस देखते ही वह लग याद करने के से उनसे तो मुझे पूरी उमीद है मतलब लैंड रिफॉर्म मतलब भूमी सुधार और यह आपको पढ़ाने को देश नहीं था मेरा दिल्ली पुलिस वाले बच्चों को था क्योंकि वह हर कोई नहीं रटता अनुसूचिया ठीक है लिख लिए आप लगारे जिसे लिखना था तो भाई बाद अनुसूचिया हो गई आप चलिए कोशन पूछेता हूं बाद भी अनुसूचियों से नोभी अनुसूचि कब जोड़ी गई अब ग्यारा मिनिट हुए है इति लए से पढ़ाद हुए है तीक है सुनिये किता मिनट हुआ है फोर्टी नं की दद है अले नीचे थीक है तो काहां बते हम लग अनुसूचिया मैंने अनुसूचि के बारे कुछ पूच आ था कि नाइट सद्ड्यूल मतलब नौभी अनु अनुसूचि कब जोड़ी गई थी यह लिख लो अरंगीता लिख लो प्रथम संभीधान संसोधन उनीच्ट इंक्यामन में जोड़ी गई थी इसका उद्देश यह था कि जो न्याला है इसका पुनविलोकन ना करपाए नौभी अनुसूचि का इसमें डाले गए कानुनों थीक है दस्वियन नुसूची कब जोड़ी गई रंगीता लिख लो प्रथम संभीधान शंसोधन उनीच्ट इंक्यामन उलन क्या मैं समझ गया आप लोग का अच्छा तयार है मैं इसे छोड़ने वाला था मुझे लग रहा था सबको आता हो गए उत्ती ही दूर है कि दस्वी अनुसुची क्या थी कानून बदल रहे थे इसलिए लाए गया तक कब लाए गया कौन सो संभिरान संसोरन था बावनमा संभिरान संसोरन उनिस्सों पचासी रटने का यही तरीका हो था रट लिए इसलिए अब यह सब हो रहा है कि इत्ती जल्दी नहीं लाए गया था था थोड़ा और लाए गया था रंगीता लिखलो दस्वी अनुसुची कब जोड़ी गई थी बावनमा संभिरान संसोरन कंस्टिट्यूशनल अमेंडमेंट उनिस्सों पचासी ठीक है अब कौन सी अनुसुची बच्ची ग्यारवी बार भी यह तो मुझे पता आप सोते सोते बता रहें हैं ग्यारवी अनुसुची काव संभिरान संसोरन कोई लोग यह बता रहे हैं रंगीता इलोग की मत सुनना ठीक है ग्यारवे में कौन सा संभिरान संसोरन गवा था ग्यारवी अनुसूची कौन सा गोता समाजी सेवेंटीवन वा सर्माजी तेहत्तर वा संभिरान संसोरन 1902 में किया था पर 1993 में इंप्लिमेंट हुआ था मत्तला इस सुची जुड़ गई थी तो आप लोग यह लिख लीजेगा 1992-93 ठीक है बार भी अनुसूची चोहत्तर संभिदान संशोरन इस सीय का मतलब है कंसिट्यूशन अमेंडमेंट सीय मत लिखके वैट जाएगा मतलब संभिदान संसोरन कब जोड़ा गया यह भी 1992-93 कई है सेम यह था तो कहां तक आप के लिख सूचिया हो गई बादा तक हो गई ज्यादा हो गया है अब मेरे ख्याज़त हो गई है आज हमने पुदाना दिवीजन किया प्रस्ताओन थोड़ा पड़ा और अनुसूचिया पड़ी इतनी क्लाश छोड़नों या फिर आंगे अब प्रथम संभिदान का पहला भाग पढ़ा हूं बताई समृतिए सुन लीजे का अरे इस नाराज मत्तों मनी पढ़ा रांगे पहले एक चीज़ देख लीजे यह जो सेबंध सेड्यूल था उसमें तीन अनुसूचिया थी ना कितने विश्य थे उसमें साथ भी अनुसूची थी कि कितनी अनुसूचिया थी तीन थी संग राज्य थी और एक संवर्ति थी संग में कितने अर्विश्य थे मूल संविदान में कितने थे देख लिए ऐसा लिख लिए मूल मूल संविदान में 97 थे परंतु वर्तमान में 100 हैं राज्य सूची में लिख लीजिए 66 और अपक्ते हैं अब 61 संवर्ति में मूल में कितने थे आरे उसी के 5 उसमें डाल दिये गए था राज निकाले गए थे इससे अर्जाज जैसे निकाल के इसमें डाले गाए थे समवर्थी में कितने थे मूल में मूल में 47 थे अब प्रेजन्ट में वर्तमान में बामन है पहली चीज़ यह हो गई है ठीक है अब कौन सी अनुसूची बच्ची है आठवी अनुसूची फूरी नहीं हुई है दिमाग दिमाग बहुत ठक चुका है ठक चुका है कोई बात है तीन अनुसूची कल कल लेंगे ठीक है उसकी अब यह लिखना है कि कौन से संभीदान संस्योद्र में क्या हुआ था कौन सी भाषा जोड़ी गई थी 14-13 मूल रूप से भाष ठीक है बस वो कल इतने ही रहगा बाकि कल फिर समिनान का प्रिथम भाग पढ़ेंगे है कि इस तरी ना से दिर्माट है